गोरकपु जिला जेल के सुरक्षा के मद्दे नज़त जिला प्रसासन द्वारा जिला जेल स्थित काकूरी कांड के महा नायक पंडित राम प्रसाद विस्मिल के बलीदान स्थल को चौट अरफा बंद करके आम लोगों के आने जाने पर प्रतिबंद लगा दिया गया है पंडित राम प्रसाद विस्मिल के इस एतेहासिक स्थल पर लोगों के आने जाने पर लगे प्रतिबंद को खटाए जाने की मांग को लेकर हिंदू चेतना मंच के सदस्यों ने शुकरवार को जिला दिकारे को अपनी मांग से संबदित ग्यापन सौपा हिंदु चेतना मंच के सदस्यों का कहना है कि लंबे समय से लोग जिला जेल स्थित्स पंडित राम प्रसाथ बिस्मिल बलीदान इस्थल पर बिस्मिल के दर्सन के लिए आते हैं हिंदु चेतना मंच के सदस्यों ने ग्यापन के माध्यम से बिस्मिल के इस बलीदान इस्थल से लगाए गए प्रतीबंद को ततकाल वापस लेने की मांग की है गुरकपो न्यूस से बात करते हुए संस्थान के रदुवंश हिंदु ने कहा जैसे देखे हम लोग विस्व का सबसे लंबा तिरंगा 11 किलोमीटर राट कुंटर का लेगर के सहीदों के सम्मान के लिए पूरे भारत में चल रहा है इस तिरंगा यात्रा के अंतरकत जब हम लोग पंजीतराम प्रशाद विस्मिल जी को देखने गए तो वहाँ पर पता चला कि पंजीतराम प्रशाद विस्मिल जी का जो फासी घर था उस घर जो पहले खुला हुआ था अब उसको प्रसासन ने बंद कर रखा है सबसे दुरवाग की बात है कि सहीदों के सम्मान के लिए वैसे ही लोगों का थोड़ा कम ही रुजान रहता है और अगर इनको बंद कर दिया जाए तो स्वाभाविक बात है कि वहाँ आम आदमी तो जाएगा नहीं और जाने की जो मेथट है उसमें एक सबसे दिक्कत है कि जो कैदियों से मिलने जैसे हम जाते हैं उसी तरह से जाते हैं हाथ पर ठपा लगाना जाने के लिए अनुमत मिलेगा या नहीं मिलेगा तो पंडित राम प्रशाद विस्मिल जो गोरपूर में इनकी फांसी हुई इतने महान सही थे उनसे मिलने के लिए या उनका दर्शन करने के लिए उनके फांसी के अस्थली को दर्शन करने के लिए अगर हम लोगों को इतनी कठिनाई हो रही है तो आम जनता तो जाएगी नहीं हम लोग उने दो दिन में देखा एक भी जनता नहीं जा रहे हम लोग मांग करने कि जो चाहर दिवारी के अंदर उनको पैक कर दिया गया है उस चाहर दिवारी को एक दर्वाजा लगा के खोला जाए चूंकि वो पूरा सुरक्षित है जेल से उसका कोई लेना देना नहीं है अब जेल से लेना देना नहीं है फिर भी चाहर दिवारी इसे बंद कर दिया कि दुर्भाग पूर्ण है उसको खोला जाए जिसे आम जनता जो है कि उसको देख सके दर्शन कर सका